कि अ बार को लाइक परता था तो हंको, मेशिज़ कता था बहिए obt exploded, कि अा आ पहले शाथ बजंगे हैं, बात में सहाँ की sya to bищ बाकि यहां बहुत करें थे खो ना हुत है, कि काराकट के इस मेला मंडी से हम एक भैंस को दिखा रहा है थोड़ा हम यहां पर बिलंब पहुंचते हैं, लेट पहुंचते हैं, जब हम यहां पहुंचते हैं, तो हमें मालूम चलता है कि बहुत सारी अच्छी इच्छी भैसे बिग गई हैं, लेकिन जो बची खुची भैसे हैं, उन्ही को हम दिखा रहे हैं, जिनकी भैस हैं, उन्ही अच्छे कट-कटी की भैंस है थोड़ी ब्यात में ज्यादा होगी लेकिन जो लोग दूद से मतलब रखने वाले लोग होंगे उनके लिए भैंस चलेगी गुमा के लिए आई है बच्चा क्या इसके पास रहूल बच्चा पाड़ा है कितने दिन का है एक दिन का ही बच्चा ह है पाड़ा और ब्यान कौन सा होगा इसका दूसरा है और सिंग से क्या लग रहा है सिंग से तीसरा लग रहा है इनका कहना है हम लोग इसका कीमत भी जानेंगे बहुत ही धैर्य से काम लेना पड़ता है किसी भी मेला मंडी में हर बड़ी में रहेंगे तो काम सब गड़ बताएगा अब कर्दूद्ध कितना होगा राहूल भाई दूद्ध दोनो टाइम का बताए जा रहा है बारा लीटर वपता रहा है एक विखती बोल रहे हैं तेरा लीटर आप लोग अंदजा लगा लीजियेगा दस से कम दूद नहीं होगा, दस लिटर इसका दूद रहेगा, दोनों टाइम में लाकर, और का दाम मांग रहे हैं इनका, लब्बे हाजार, होगी कितने में, असी तक, रावल भाइक पर कश्ट कीजिए, थ्वड़ा सावर घुमा देजिए, तकि इस भाइस को लोग समझे, असी हजर बोल रहे हैं, लाट, लाष्ट, थोड़ने माला, छोड़ने माला बोल रहे हैं, कि असी हजर उपर में इसको दे देंगे, दूद 12 लिटर बता रहा है, बच्चा पाना है, कल ही कि भी आई हुई भाइस है, ऐसा इनका कहना है, ये भाइस अगर, पैंसाट और सत्त के बीच में आए, तब जाके उचीत है, पैसे मांगने माला विक्ति कभी भी उपर ही कीमत मांगेगा, राहूल भाई, आपके सहयोगी जो थे, वो बोले असी है, जार कुछ कम होगा दाम या फिर, फिक्स है, थोड़ा बहुत मिमान थमान नहीं करेंगे, हो जाएगा, हो ज महिन और परिक चमणी में हैं यह भाईस, और अच्छी दूद में रहेगे, 10 से लेके 11 लिटर दूद इसका कहीं भी नहीं गया है, घर परिवार में रखने योगी भाईस है, बहुत बढ़िया, थान की बनावट देख रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छी के दीक है, आजबर दूद्धा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह उच्छी धने करेंगे, परिक नहीं च्छी है, एक हजा, रुपधा जोड़ देंगे, थाक है, उच्छी हो दगे, से हम कारागाट के मेला मंडी में डेड़ बजे की करीब पहुंचे तो हमारी मुलकात इन से हुई आप लोग पहचान गए होंगे क्या नाम लाज बहादूर जादो कहां से हैं आजमगर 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 इनके मुख से ही आप लोग सुने होंगे मोखिक रूप से अपना न कितना रूपे की मिली है नारे 42 की मिली है 1493 मिली हैко उसारे 43 की ये मिली है नइ धाया संब किसम चान रेक होती है इये कितने की पड़ई है तीरालिस और एक और भैंस खड़ते हैं यह वाली यह 43 की है यह 42 की है यह 56 की 56 रुपय में ठीक है अच्छी भैंस है यह भी पहली वियात में है नहीं है इसका बच्चा क्या है बहुत बढ बढ़ी है आपको सवागत है इस जगह पर हमेशा एख क्यों मुलेगा तो आएंगे हमेशा एक दं मिलेगा इस मेला मंडी में जब भी हम आते हैं तो बहुत सम्वत की अपर मंगी को どें मिलते हैं यहultur isol की कि भाइसों को खड़ देंगे लेकिन अज्ञानता है जो लोग जानते हैं उन्हें हमारे बारे में बताने क्या हो सकता नहीं है क्या नाम हो यह दनेंजा भाई कष्ट कीजिए हम आपके हिद के लिए यहां तक पहुंचे हैं अच्छी भाई इसका बच्चा गया है बच्चा पाड़ा है कितने दिन का है बच्चा इसके पास और दिन का और यह कौन से ब्यान में है दूसरा में है थोड़ा ले आईए इधार पहले ब्यान में है और कितना इसका दूद हो जाएगा दूनों टाइम में लाकर और का दाम मांग रहे हैं इसका साही बोलिएगा धनाज़ा बहुत उच्छा मांग दिया परशंशा कर रहा है लेकि दाम की परशंशा नहीं करेंगे अच्छा तरह की भैसों की मांग अत्य दिख बनी रहती है थोड़ा सा बाहर निकालिया और हमें भाव से बताइए इस वह से संबंध रेट अरांसा ले आईए आईए अच्छी थनों की बनावाट वाली है यह य नहीं जो ठनों में दूरी में काफी अच्छी देखने को मिल रहे है लंभी दूरी देखने को मिल numéro यह थन में एक समान दूरी और लंबाई हमें असपस्त दिखाई दे गहा है कितना में देंगे क्ता मोलिये ना वह मैं बहुत ऊचा मांग लिये कि नब्बय की करीब भया इसको छोड़ते तब जाके ये भैस उचित रहती बच्चा पाड़ा ही है ना पाड़ा ही है ना पढ़िया रहती तो थोड़े बहुत रेट ऊपर चड़ सकता है लेकिन नहीं नब्बय उब्बय तक भी आजा तो उचित है कराकट का या मेला मंढी प्रते एक बुथवार के दिन लगता है बुधार के दिन चौछ Cole that मेला इस मेला मंबी की विडियो को सूट करके हम इस मेला मंधी में समय आम इनुसार पहुंशनी की कोशिश करते हैं लेकिन आते हाते हमें यहां फे करीब एड़ दूख बच जाते हैं इधर ले आई है भीया इधर ले आई है अपनी भाइस को हमारे सामने अगर एक बार भी भाइस को घुमा देंगे ना तो समझ लेजे कि दुनिया इस भाइस को देख लेगी क्या नाम है? बिनोध भाई है और दिल्दानगर का मेला मंड़ी में भी जाते थे अभी भी जा रहा है कि छोड़ती है? यह नहीं है तो फोले भाई है अच्छा दूख ठोले गया है क्या इसका बच्चा? बच्चा पढ़िया है और कौन सा भियान में हो गिया? दूसरे, दूसरे दूद कितना हो जाएगा? दूद है बारा कीलो बारा कीलो दूद बता रहा है सच्छा लीटर दस लीटर के लिए उप्यूकत भायास है क्या दाम मांग रहा है इसका? दाम को मांग रहा है पचासी हो जाएगा देंगे कितने में? आप अधर ले ले लिजी है नहीं आप बोली है, हमें लेना नहीं आज आज भास में लेना, नहीं रोपते लाएगा आज़सी है असी है जा, बहुत उचा दाम बोल दी है भाये इसको असी में बता रहे है देंगे वही पएंसाट हो सट सतर अतर केर्द गिर आजानी चाहिए पएंसाट हो सट काश्पास साट से पएंसाट क्या बच्चा भी है बहुत बढ़िया बच्चा फीमेल है पढ़िया है बच्चा इसको छोड़ देंगे मेला मंडी के उपर निर्वर होता है मेला मंडी में ग्राहक कम रहेंगे अगर वही बाहरी ग्राहक बढ़ जाएंगे भाव थोड़ा बिगड सकता है खरदार रिखती के लिए कारा कर्ट के मेला मंडी में जब भी हम आते हैं तो यह भाई जरूर मिलते हैं आज उदास लग रहे है कितना भज देखा आठे हैं दो भाइस इनके सुबसे भी किया इस वज़ा से भाई नराज है नाम क्या है भोल गया चुन्टुन भाई यह दो भाइस आपकी है और कौन से है और दो भाइस यह रहे हैं और मेला मंडी में और चाड़ा होता रहता आज ग्रह अकर आये तक इदराइये काई अथा मेलामंडी में थीड़ गें कुछ यसी चीज़े शीता जो नहीं हो सकती है यानि बातों का जो अर्दान पर्दान है तुक यह किस रेंज के हैं आपके हां भाई से और या रियल वाला बता देजिए यह सब भाई यह सब पच्पन के भाव में और यह सब यह सब तुन्टुन भाई घुमाईये तो जोनों को घुमाईये बहुत से लोगों को मेला मंदी से खोला टाइप भैसों की जरूरत होती है दस लिटर ग्यार लिटर दूद के लिए भैस सबसे सही तुन्टु भाई दोनों कितना में दे देंगे कितना में खुल के बोलिया एक दस में ले चलिए बादिया भाई का कहना है कि दोनों भैसों को हम एक दस में दे देंगे मेला मंडी में बहवार का भी होना बहुत जरूरी है अगर आपकी जान पहचान और पहुंच और पकड़ नहीं है तो आप मेला मंडी में आएंगे तो इन ही भैसों का कीमत आप लोगों को कुछ हलत बता जा सकता है इस ते लंगना से आते हैं रामदाजी वह पुर्ण आप लोग जो यह भैस आप लोग देख रहे हैं इसका कीमत यह जो भाईया है कितना मांग रहे हैं भी यह अचाचा दाम क्या मांग रहे हैं इसका एक 35 आप लोग देख लिये ना इसी वजह से हम इसका पूरा डिटेल नहीं ले रहे हैं एक 35 दाम बोल रहे हैं, काफे मनमाना कीमत है, इसी वज़ा से हम इसका और भी जनकारी विस्तार से नहीं दे पा रहे हैं, इंसे हम पूछी नहीं रहे हैं, वज सभी पूछेंगे तो उलट-उलट बोलेगे, दाम ही जो अनाफसन आप बोल रहे हैं, जब हैस बहुत होगी तो सामने एक नई पढ़िया के विक्री हो रही है, नई भायास है, हम लोग देखेंगे कि इस नई भायास के विक्री ये लोग कितने रुपए में किये हैं, कितना बैचे हैं भाई, 5.65, बच्चा इसके पास हम देख रहे हैं, पाड़ा है, मैं सठ में इसके विक्री बता रहा है, ये नई भायास है, ये नई भायास है, चलिए, खरी देखेंगे जिए, इसके बाद इधर आईए, पाटी बोल रहा है, ये लाख रुपए से कम नहीं बागेगा, अब पचासी बोले हैं, ये पचासी बोल रहा है, अच्छा आप इसका 75 लगा दें और इसका 70 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया इसको लगा रहे हैं 75 आप लगा दिये इसमेला मंडी में खरीदी करवाते हैं इसका कीमा अपने तरफ से यह वेक्ती 75 लगाया है और इसका 72 लगाया है यह भैस 10 लिटर में होगी और यह भैस 12-13 लिटर से कम दूदनी होगा इसका टाइम का जिनकी यह दोनों की दोनों भैसे हैं इन भैसों का मालिक देखिए यह और जो खरदार विक्ती हैं देखिए यह खरीदी करवाने के लिए हो गई कितने में हमें लग रहा है यह देखिए रियल बता रहा है यह मालिक है असली मालिक रही है कलकता से आते हैं यह कितने की पड़ी है यह सिंगल इसको छोड़ दिया है इसको छोड़ दिया है एक यह वाली भैस खरीद लिये आप पचासर वाउनन पर अच्छ sih कावन में एक किया हो गए यह बहत्तर यॉथे इससे श्रमान के साथ एक जोड़ी में और来़करीद खरीदा गिया है अद dulकिए बइस यह वाल्यवज को दो आख़ए पर पीछेए इसलिए भांव से आई ए था रिए यह वाली करना और यह दूसरी वाली यह पंका ले लिए पच पंक है तो तो हर जागा बारो एक थन खराब है इस खना का बाबा आज मार्केट में भैस थोड़ी महंगी थी क्या थोड़ी महंगी हो वही थी बाकि यहां तो बजार बहुत सस्ता हो रहा है बहुत बजार सस्ता भी रहा है अने माला दिन में कोई भाव में मिल जाएगी पत्का पत्का आने माली दिन में 5,000 मंती मिलेगी अच्छा एक भैस खरीदी जाती है तो जो यहां पर परची बनती है और कितने रुपई की बनती है यह थी परची बहुत बहुत बढ़े हैं तो यह चाचा लोग जरूर मिलते हैं बराबर ही भैस भैसते हैं यूपी के भी मेला मंडियों में जाते देख रहे हैं यह थे लोग क हैं और यहां भी बहुत बढ़िया हैं अच जाँ आंग भी मेला मंडी में जादे से जादे कलकत्ता से लोग पाहुचते हैं और यहां से जो भैसो की खरीदी करते हैं उसका मिनिमूम दूद जो होना चाहिए दस से बारा लीटर इससे कम नहीं होना चाहिए अधिकतर जो डेरी फार्मा है जो कलकत्ता के उनकी सोच रहती है और यहां तुनला मनिक साके खरीजी भी करते हैं सिंग की टुटी-फुटी कैसी भी राएगी चलेगी हाँ आठ लेटर दूध होगा इसका इससे कम नहीं देखिए कलकत्ता से भाई लोगा है अब यह क्या नाम है मोनी मोनी भाई इदर रही है नाम बहुत डिफरेंट है यह भी भाई है बाबु इस बैंस को आप लिए हैं कितने दूध के अधार के लिए हैं कि अधार के लिए हैं कितना दूध पे लिए हैं आठ लिटर दूध होगा इसका चीक है ले आईए अब जैसा ही हम इस मेला मंडी में आते हैं तो लोग काफी उतावले हो जाते हैं गुमाईए गुमाईए बनेगी बनेगी एक्दम बनेगी आपकी जर्सीगा है तो इसका जरूर रम बनाएंगे लेगिया भाइस को जर्सी काई भईया बना रहे हैं हलकी में भाइसा लेकिन ठीक है निर्धर वेक्टी के लिए सबसे सही भाइसा हमें लग रहा है कि 5-6 लीटर दोध होगा ताइम दूध केतना है नहीं पांच लीटर दूध नहीं 5 लीटर दूध दिए ठीक भाइए ठीक भाइए ठीक भाइए ठीक भाइए आठ लीटर मान के चलिए अच्छा चलिए सत्य बोलिए दाम जरा सत्य भोलिए पचासाथ अंठावन तो बांद यह थोड़ा घुमाई यह तो देखा जाएगा हाँ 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 सभी बार बोल रहे हैं कि पचपन हजार रुपे में दे देंगे लेकिन यह भाइस महंगी पड़ेगी हमें लग राएगे 45-45 के आस पास आजाएगी तो उंख चीत है अभी भी जूट नहीं पूला है तो नहीं नहीं सभी बात है आपके भाइस हम लिया है दो-तीन भाइस खर गया है नहीं नहीं ठीक है कितने में होगी साही बोलिया यहां पर हमसे बोलिया खुल के बोलिया रहा है यह जर्शी घाई है बोलिया रहा है बहुत बहुत भाइस अच्छी ब्राइशी ब्राइश चली आज मिल गये ना हम लोग है आजी मिल गया खुस हो गया ना हम लग सब्सक्राइब बाद में साड़े साथ बाजे तब कौब आतर देली देखता है अब बराबर आएगी आपको साथ और आठ बजे के बीच में विडियो और यह तीन बाद आए आम जनता है चोसा में करता है कितना भैस ले जाएंगे आज आम लिया पाच गोई लिया चार गो अरगात लिया तीन को अब यहीं पर बराबर कंटिल्यूमंटी करते हैं इसलिए आपको बूल रहा है आपका कोमेंट आता था कि काराकार से वीडियो करो चलिए बहुत बढ़िया पूरा हो गया ना वीडिय अश्याै लिए अधिकर तरी थ्मिश्राइख इसमी ने अच्छा दाम है अच्छा चिसने अच्छा दाम है उच्छी निच इसमें मिला मंड़ी चलता है अरे वर मेंगा मैं देखता नहीं है बजा दिन कर दिन पाढ़ जाता से बार से लनना है ज़िए कि का लूब घूबquar कि घूब एफंगる कला भी छूब